फिल्मकार अनुराग कश्यप पर यौन शोषण के आरोप लगाने वाली बॉलीवुड अभिनेत्री पायल घोष अब इंसाफ की मांग को लेकर भूख हड़ताल पर बैठेंगी। एक्ट्रेस पायल का आरोप है कि मामला दर्ज होने के एक हफ्ते बाद भी अनुराग कश्यप पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
बॉलीवुड इन दिनों आरोपों की आंच से तप रहा है। पिछले दिनों एक्ट्रेस पायल घोष ने डायरेक्टर अनुराग कश्यप पर यौन शोषण का आरोप लगाया था। इस आरोप के बाद अनुराग कश्यप को लेकर हर जगह बवाल मच गया। पायल अनुराग के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाने पुलिस थाने भी गई थी, लेकिन अब तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। पुलिस के इस रवैये पर सवाल खड़ा करते हुए रविवार को पायल घोष और उनके वकील नितिन सतपुते दोबारा थाने पहुंचे। थाने जाने से पहले मीडिया से बातचीत में पायल ने कहा कि वो आरोपी यानी अनुराग कश्यप को अब तक गिरफ्तार नहीं किए जाने को लेकर पुलिस से सवाल भी करेंगी। पायल ने कहा कि जब गरीब इंसान रेप जैसे अपराध करता है तो उन्हें पुलिस तुरंत पकड़ लेती है बिना किसी जांच पड़ताल के, तो अब इसमें देरी क्यों? इससे पहले पायल घोष ने दोबारा ट्वीट कर PM Modi, अमित शाह और बंगाल की सी एम ममता बनर्जी से न्याय की गुहार लगाई थी। उन्होंने ट्वीट किया था कि मैंने एक अपराधी के खिलाफ मामला दर्ज किया है, जो दूसरे लोग भी यही धारणा रखते हैं कि मुझे ही लपेटे में लिया जा रहा है, मुझसे ही सवाल किए जा रहे हैं, जबकि आरोपी घर पर बैठकर आराम कर रहा है। क्या मुझे न्याय मिलेगा? ममता बनर्जी को टैग करते हुए पायल ने ट्वीट किया, मैं कोलकाता के एक सबसे प्रतिष्ठित कॉलेज की स्टूडेंट रही हूँ और मेरे पास कोई सपोर्ट नहीं है। जो कोलकाता में रहते हूँ, जिसके पीछे कोई ड्रग पेडलर या सुसाइड के लिए उकसाने वाला छिपा हो, तो फिर ये फर्क क्यों? प्लीज जवाब दें मैडम। आपको बता दें कि पायल घोष ने अनुराग कश्यप के खिलाफ यौन शोषण का आरोप लगाया है। पायल का कहना है कि अनुराग ने उनके साथ गलत बर्ताव किया। वहीं अनुराग ने पायल के इन आरोपों को बेबुनियाद ठहराया था। जहां कुछ लोग पायल का सपोर्ट कर रही हैं, वहीं अनुराग के समर्थन में भी कई लोग खड़े हैं। बहरहाल अब देखना होगा कि पुलिस का इस मामले में क्या लाइन ऑफ एक्शन रहता है। National desk, total news.